सो, दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा जब मैं vellore में गया था तो Mera Total कुल मिला के कितना खर्चा हुआ था, क्या क्या टेस्ट करना पड़ा था और ट्रीटमेंट कराने के लिए Kitna Din Time Lagatha. क्योंकि जब मैं वीडियो को पब्लिश करता हूं तो मैं देखता हूं उसी वीडियो का नीचे जो कमेंट सेक्शन है वहां पर आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आता है, आप लोग मुझे पूछते थे, इसलिए आज के इस वीडियो बना रहा हूँ। सो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत सारा नॉलेज मिलने वाला है, इसलिए आज के इस वीडियो को आप सभी को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दूंगा, लेकिन दोस्तों शुरू करने से पहले आप सभी के पास एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, बगल में बेल आइकन को ऑल प्रेस कर देना और इस वीडियो को साथों साथ लाइक भी कर देना, जिसकी वजह से हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। और दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों को hospital का रिव्यू, उसके बाद medical related, laboratory related, health related आप लोगों को वीडियो देखने को मिलेगा, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं आज के इस टॉपिक को। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले मैं vellore में गया था, मेरा वाइफ को लेकर डॉक्टर दिखाने के लिए गया था। मेरा वाइफ का गायनोकोलॉजी का प्रॉब्लम था, यानी कि शादी का तीन साल हो गया था फिर भी प्रेगनेंसी नहीं आ रहा था। पहले हमने बहुत सारा जगह में डॉक्टर को दिखाए थे, बहुत सारा मेडिकल रिपोर्ट्स किए थे, बहुत सारा प्रेस्क्रिप्शन वगैरह था, बहुत सारा मेडिसिन को भी यूज़ किए थे, फिर भी कोई भी सॉल्यूशन नहीं आ रहा था। इसलिए हम लोग vellore में जाने के लिए प्लान कर रहे थे। और जब हम लोग vellore में गए तो वहाँ पर पहुँचने के बाद हम लोग फर्स्ट टाइम जनरल डिपार्टमेंट में डॉक्टर को दिखाए थे। तो जनरल डिपार्टमेंट में जब हम डॉक्टर को दिखाए थे वहाँ पर डॉक्टर प्रीवियस हिस्ट्री लिया था, काफ़ी ज़्यादा टाइम देके भी देखा था। उसके बाद वहाँ पर सारा का सारा प्रिस्क्रिप्शन वगैरह देखता देख रहा था, क्या क्या ट्रीटमेंट हुआ था, कौन सा कौन सा मेडिसिन चालू हुआ था और रिपोर्ट्स वगैरह भी देख रहा था। हम लोग रिपोर्ट्स वगैरह भी साथ में लेके गए थे और कुछ रिपोर्ट वहाँ पर चल भी गया था, जो कि आगे चल के मैं आप लोगों को बताऊंगा। सो दोस्तों जनरल डिपार्टमेंट में डॉक्टर देखने के बाद हम लोगों को प्राइवेट डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र कर दिया था, क्योंकि जनरल डिपार्टमेंट में ठीक तरह से डिसीजन नहीं ले पा रहा था, इसलिए प्राइवेट डिपार्टमेंट में रेफर कर दिया था। तो प्राइवेट डिपार्टमेंट का अपॉइंटमेंट फिर से लेना पड़ा और जिस डेट दिया था उसी डेट पे हम लोग गए। तो वहाँ पर पहुँच जाने के बाद जिस डिपार्टमेंट में हम लोग दिखे थे वहाँ पर इनफर्टिलिटी डिपार्टमेंट का रिप्रोडक्टिव मेडिसिन यूनिट, डॉक्टर का नेम था ट्रिसा जोसेफ, बहुत ही अच्छा डॉक्टर है। तो वहाँ पर हम लोग जब गए, डॉक्टर फिर से प्रीवियस हिस्ट्री लिया था, क्या क्या टेस्ट वगैरह हुआ था, प्रिस्क्रिप्शन वगैरह देख रहा था, क्या क्या मेडिसिन चालू हुआ था, कौन सा कौन सा टेस्ट हुआ था, सारा कुछ देख रहा था। काफ़ी ज़्यादा टाइम देख के भी देख रहा था। और वहाँ पर देखने के बाद डॉक्टर ने कुछ टेस्ट करने के लिए डिसाइड कर लिया। उसके बाद जो हम लोग रिपोर्ट्स वगैरह साथ में लेके गए थे, कुछ रिपोर्ट्स वहाँ पर चल गया था, कुछ रिपोर्ट को नहीं करना पड़ा था। और उसको छोड़ के बाकी जो रिपोर्ट दिया था, मेरा वाइफ का एक अल्ट्रासोनोग्राफी रिपोर्ट दिया था, यानी कि टीवीएस रिपोर्ट दिया था। उसके बाद मेरा वाइफ का एक एएमएच टेस्ट दिया था, यानी कि अंडाणु टेस्ट। उसके बाद आ, मेरा सीमेन एनालिसिस टेस्ट हुआ था और मेरा और मेरा वाइफ का दोनों का एक टेस्ट हुआ था ब्लड बॉर्न वायरस स्क्रीन, यानी कि ये जो टेस्ट है इसके अंदर एचआईवी रहता है, हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी और वीडीआरएल रहता है, चार टेस्ट रहता है।
तो कुछ इस टाइप का टेस्ट हुआ था। उसके बाद थर्ड जो अपॉइंटमेंट हम लोगों का था, थर्ड अपॉइंटमेंट लेना पड़ा था और रिपोर्ट आने का भी टाइम लग रहा था। उसके बाद थर्ड अपॉइंटमेंट जो था उसी सेम डॉक्टर के पास था, डॉक्टर टीसा जोसेफ। तो थर्ड अपॉइंटमेंट के दिन जब हम गए तो वहाँ पर सारा का सारा टेस्ट करने के बाद जब हम गए तो वहाँ पर डॉक्टर सारा का सारा रिपोर्ट देख रहा था। उसके बाद अल्ट्रासोनोग्राफी रिपोर्ट में जो आया था, डॉक्टर ने बताया मेरा वाइफ का जो दोनों ओवरी है उसी दोनों ओवरी में छोटा छोटा सिस्ट है। उसके बाद बच्चेदानी में फाइब्रॉइड्स है, यानी कि ट्यूमर हो गया है। तो पहले से ही कुछ इस टाइप का था, लेकिन वहाँ पर फिर से करना पड़ा। तो डॉक्टर ने फाइनली ये कह दिया कि अभी आप लोगों को सर्जरी करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को नेचुरली ट्राई करना है। क्योंकि हम लोग चाहते थे सर्जरी कराने के लिए, लेकिन डॉक्टर ने बोला है कि सर्जरी करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग नेचुरली ट्राई कीजिए सिक्स मंथ्स के लिए। और सिक्स मंथ्स के लिए एक मेडिसिन दिया था मेरा वाइफ के लिए, फॉलिक एसिड टैबलेट, और कुछ नहीं दिया था। तो हम लोग तो लौट के वापस आ गए। और दोस्तों वहाँ पर आ, हम लोगों को एक होटल में भी रहना पड़ा था। सो दोस्तों बात यह है कि टाइम जो लगा था हम लोगों का ट्रीटमेंट कराने के लिए, टोटल जो टाइम लगा था, देखिए थोड़ा बहुत टाइम लगता है क्योंकि फर्स्ट अपॉइंटमेंट के बाद आपका टेस्ट वगैरह होगा, उसके बाद टेस्ट रिपोर्ट आने के लिए भी टाइम लगेगा, सेकेंड अपॉइंटमेंट के लिए अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, वो भी टाइम लगता है, उसके बाद थर्ड अपॉइंटमेंट भी लेना पड़ता है अगर डॉक्टर फाइनल डिसीजन देगा तो, इसलिए टाइम वगैरह निकल जाता है। तो टोटल जो कुल मिला के हमारा टाइम लगा था पंद्रह दिन के आसपास टाइम लगा था। और क्या क्या टेस्ट हुआ था मैंने आप लोगों को बता दी है, फिर भी मैं बता देता हूँ। Semen analysis test, AMH test, उसके बाद अल्ट्रासोनोग्राफी यानी कि टीवीएस, उसके बाद HIV, hepatitis B, hepatitis C और वीडीआरएल, कुछ इस टाइप का टेस्ट हुआ था, समझ गए। और दोस्तों फाइनली बात यह है कि टोटल कुल मिला के खर्चा कितना हुआ था, आप लोग वीडियो में ज़्यादा कमेंट करते हैं। तो टोटल जो कुल मिला के खर्चा हुआ था, मेरा जो खर्चा हुआ था वहाँ पर वहाँ पर घर माना यानी कि होटल में रहने के बाद होटल का खर्चा, खाना पीने का खर्चा, उसके बाद टोटल वहाँ पर जो टेस्ट वगैरह का खर्चा हुआ था, डॉक्टर का खर्चा हुआ था, ट्रैवलिंग का खर्चा हुआ था, अपॉइंटमेंट का खर्चा। उसके बाद और एक चीज़ दोस्तों, वहाँ पर हम लोग आने से पहले ऑपरेशन के लिए बुक करके आए थे, यानी कि डॉक्टर ने बताया था कि सिक्स मंथ्स के बाद अगर आपका नेचुरली कॉन्सीव नहीं होगा तो आप लोगों को ऑपरेशन करना ही पड़ेगा। इसलिए हम लोग एक बेड को बुकिंग करके आए थे। बेड बुकिंग करने का हल्का सा थोड़ा सा चार्ज लेता है, बेड बुकिंग करके आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि हमेशा वहाँ पर बेड बुक रहता है। तो वहाँ पर बुक करके हम लोग आए थे। तो टोटल कुल मिला के जो खर्चा हुआ था वहाँ पर पैंतीस हज़ार के आसपास खर्चा हुआ था, ज़्यादा खर्चा नहीं हुआ था, इसके अंदर सारा का सारा काम हो गया था, समझ गए। सो दोस्तों बात यह है कि देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप पहले बहुत सारा जगह में डॉक्टर को दिखाए हैं, बहुत सारा मेडिकल रिपोर्ट्स किए हैं, बहुत सारा प्रिस्क्रिप्शन वगैरह है, मेडिसिन को यूज़ किए हैं, तो सारा का सारा डिटेल्स आपको साथ में डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए vellore में, क्योंकि डॉक्टर आपका सारा का सारा डिटेल्स देखता है, क्या क्या ट्रीटमेंट वगैरह हुआ है, कौन सा कौन सा मेडिसिन चालू है, क्या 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 रिपोर्ट्स वगैरह हुआ है, सारा का सारा डिटेल्स देखता है। और कुछ रिपोर्ट वहाँ पर चल भी जाता है। हम जो रिपोर्ट किए थे, आ, मेरा लेबोरेटरी में खुद वहाँ पर कुछ टेस्ट हुआ था और कुछ टेस्ट बाहर में भी किया गया था।
तो दोस्तों और एक बात, अगर आपका प्रेगनेंसी का कुछ स्टेप का इशू है, जो कि वीडियो में आप लोग कमेंट करते थे प्रेगनेंसी का इशू है, तो आप लोगों का क्या क्या टेस्ट वगैरह हो सकता है, हो सकता है क्या क्या टेस्ट वगैरह हो सकता है, कितना टोटल एस्टिमेटेड खर्चा हो सकता है और ट्रीटमेंट कराने के लिए Kitna Din Time लग सकता है, मैंने आप लोगों को बता दिया है। क्योंकि देखिए मेरा जो प्रॉब्लम था, आपका प्रॉब्लम सेम प्रॉब्लम तो नहीं होगा, अलग अलग सभी हो सकता है, तो भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा एस्टिमेटेड बता दी है, आप लोगों को एक आइडिया मैंने दे दी है, समझ गए। सो दोस्तों यहाँ पर उम्मीद है कि आप लोगों को कॉम्प्लीटली जानकारी मैंने दे दी है। मेरा जो पर्सनल हिस्ट्री था मेरा वाइफ का और मेरा, मैंने आप लोगों के पास शेयर कर दिया है और उम्मीद है कि आप लोगों को सब कुछ समझ में भी आ गया होगा। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर इसको लेकर कहीं भी जगह में थोड़ा सा भी कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट सेक्शन में जाके आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कुछ सवाल पूछ सकते हैं। और वैसे भी दोस्तों अगर आप मेरे साथ चैट की द्वारा बात करना चाहते हैं, कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, तो आप हमारा इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.